नमस्ते दोस्तों, welcome back my channel latest news. तो latest news में आप सभी का स्वागत है। तो फाइनली गाइस जितने भी छात्रों ने यूपी स्कॉलरशिप दो हज़ार बाईस तेईस के लिए फॉर्म को अप्लाई कर लिया है, तो सभी छात्र अपने पैसे का इंतजार कर रहे थे। तो फाइनली आज की डेट में तेईस लाख छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है एंड गाइस बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। इसके साथ साथ अगर आपके स्टेटस में कोई प्रॉब्लम है, आपका स्टेटस पेंडिंग शो कर रहा है, या फिर इनरोलमेंट का इशू है, या फिर गाइस आपका वेरीफाइड डाटा वाला इशू है, तो गाइस ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ गाइस आप सब वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी मत देखना, ओके। तो सबसे पहले गाइस आप यहाँ पे स्क्रीन पे साफ साफ देख पाएंगे ना, यहाँ पे आपके आज की डेट में एक लेटेस्ट न्यूज़पेपर में सामने आ रहा है कि पिछड़े वर्ग को वर्ग के तेईस लाख छात्राओं छात्र छात्राओं को मिलेगा वजीफा। तो गाइस यहाँ पे आपको बता बताया जा रहा है कि पिछड़े वर्ग, मतलब गाइस अगर आपको पिछड़े वर्ग बताया जा रहा है तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ पिछड़े वर्ग के ही छात्र वीडियो देखेंगे। गाइस अगर आप सब किसी भी कैटेगरी के हैं, जनरल के हैं, या फिर आप गाइस आप माइनॉरिटी माइनॉरिटी के हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले आपको इस आर्टिकल में बताया जा रहा है कि दिव्यांगजन सशक्तिकरण की पिछड़ा वर्ग मंत्री नरेंद्र कश्यप ने कहा है कि पिछड़े वर्ग के करीब तेईस लाख छात्र छात्राओं को इस वित्त वर्ष में वजीफा मिलेगा। वह सोमवार को विधानसभा स्थित नवीन भवन कार्यालय में अधिकारियों के साथ विभागीय कामकाज की समीक्षा कर रहे थे। उन्होंने दिव्यांगजनों को प्रोत्साहित करने के लिए खेलकूद और प्रदर्शनी को लेकर कार्ययोजना तैयार करने को कहा है। मंत्री ने अधिकारियों को कहा है कि छात्रावासों को निरीक्षण कर उनका फीडबैक ले और निर्धारित समय में योजनाओं को संबंधित कार्य पूरे करें। तो गाइस यहाँ पे जो भी आपका कार्य है उसको पूरा करने की यहाँ पे मांग कर रहे थे। तो फाइनली गाइस यहाँ पे मेन मुद्दा यहाँ पे ये है कि आपका जो पैसा है वो आने वाला है। और गाइस यहाँ पे आपने बहुत से न्यूज़ देखे होंगे ना कि आपका जो पैसा है इस बार क्या है, पैसे बहुत कम आने वाले हैं। गाइस यहाँ पे क्या है कि ओ बी सी के बच्चों को मिलेगा बारह सौ पचास की दर से मिलेगा वजीफा। तो गाइस यहाँ पे ये जो न्यूज़ इसका चल रहा है ना, ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग चल रहा है, क्योंकि गाइस यहाँ पे इस बार जो आपको वजीफा है हर साल क्या आपको पैंतालीस सौ रुपये तक मिलता था, लेकिन इस बार क्या ऐसा पॉसिबल नहीं है। मात्र गाइस आपको बाईस सौ पचास रुपये ही मिलने वाला है, जो कि ये हिंदुस्तान न्यूज़ की तरफ से ये गाइस आर्टिकल पब्लिक किया गया है। तो गाइस मैं आपको कुछ और इसके साथ साथ बताने वाला हूँ। देखिए गाइस क्या होता है ना कि जो हिंदुस्तान न्यूज़ है ना, इसकी कई इस, इसमें गाइस ना कई प्रकार की टीम होती हैं। गाइस देखिए क्या होता है, जो न्यूज़पेपर की टीम होती है ना, वो न्यूज़पेपर की टीम अलग होती है। और गाइस आर्टिकल का जो होता है ना, न्यूज़ आर्टिकल का जो होता है, जो आपको यहाँ पे गाइस आप देख पाएंगे ना, वेट यहाँ पे गाइस यहाँ पे आपको स्क्रीन पे साफ साफ दिख रहा होगा, वेट गाइस यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे आपको ये हिंदुस्तान न्यूज़ का यहाँ पे आर्टिकल दिख रहा होगा, ये आपका है हिंदुस्तान न्यूज़ का यहाँ पे आर्टिकल है। और गाइस हिंदुस्तान न्यूज़ का न्यूज़ न्यूज़ जो आपका होता है टीवी पे जो आता है टीवी पे वो न्यूज़ होता है। तो मतलब कि गाइस यहाँ पे अलग अलग इसकी टीम होती है। और गाइस जो अपडेट आपको न्यूज़पेपर में दिया जाता है वही वही अपडेट आपको आर्टिकल के माध्यम से भी दिया जाता है। लेकिन बहुत से बच्चे हैं उनको ट्रस्ट नहीं होता है। तो गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे ना, यहाँ पे एक लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे है कि यूपी स्कॉलरशिप में ओ बी सी के बच्चों को मिलेगा चार हज़ार के बजाय बाईस सौ पचास रुपये के दर से ही मिलेगी छात्रवृत्ति। यहाँ पे गाइस ये आर्टिकल में है और गाइस यहाँ पे आपको न्यूज़पेपर में न्यूज़पेपर में भी यही बताया जा रहा है कि ओ बी सी को बच्चों को मिलेगा बारह सौ पचास की दर से मिलेगा वजीफा। तो मतलब गाइस जो भी चीज़ें यहाँ पे आपको न्यूज़पेपर में दी जाती हैं वो आर्टिकल में सबसे पहले दी जाती है, इसीलिए मैं आपको सबसे पहले अपडेट में आपको आर्टिकल के माध्यम से गाइस मैं आपको बताता हूँ ताकि आपको समझ में आ सके। गाइस देखिए जो भी आ, मैं अपडेट पाता हूँ आर्टिकल के माध्यम से मैं आपको इंस्टेंट आपको मैं इन्फॉर्म करता हूँ। और गाइस न्यूज़पेपर में मैं न्यूज़पेपर में मैं सर्च करने नहीं जाता हूँ क्योंकि हमें पता है कि जो चीज़ आर्टिकल में आएंगी वही न्यूज़पेपर में आती हैं। तो यहाँ पे गाइस अब मेरा मुद्दा ये खत्म हो चुका है, लेकिन यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि आखिर में बाईस सौ पचासी छात्रवृत्ति जो आने वाला आपका है, तो यहाँ पे ओ बी सी के छात्र हैं, इनको गाइस यहाँ पे टोटल यहाँ देखिए गाइस क्या है कि इन बच्चों की संख्या दस लाख साठ हज़ार के करीब है। मतलब गाइस यहाँ पे क्या है कि उत्तर प्रदेश में कक्षा दस से नीचे कक्षाओं में पढ़ रहे अन्य पिछड़ा वर्ग ओ बी सी के बच्चों को बारह सौ पचास की पुरानी दर से ही वजीफा मिलेगा। इन बच्चों की संख्या है दस लाख साठ हज़ार के करीब है। हालांकि केंद्र सरकार ने prime minister young achievers scholarship आवेदन स्कीम पर sorry sorry guys vibrant India योजना के तहत आर्थिक रूप से पिछड़े बी सी अन्य पिछड़ा वर्ग के जो भी आपका बला बला यहाँ पे है चार हज़ार की चार हज़ार की छात्रवृत्ति दी जाती थी। तो गाइस यहाँ पे अब आपको बाईस सौ पचास रुपये की छात्रवृत्ति मिलने वाली है, दस लाख साठ हज़ार छात्रों के खाते में पैसा इसका आने वाला है। और गाइस यहाँ पे आपने देखा होगा ना, यहाँ पे ये अमर उजाला का जो अपडेट है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे मात्र तेईस लाख छात्र ऐसे हैं जिनको वजीफा मिलने वाला है। तो गाइस अगर तेईस लाख ऐसे छात्र ओ बी सी के हैं, यहाँ पे गाइस अगर आप जनरल कैटेगरी के हो ना तब भी गाइस आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। और इस बार गाइस ना जनरल वाले और एस सी एस टी वाले ये फर्स्ट प्रायोरिटी हैं, मतलब ये गवर्नमेंट की फर्स्ट प्रायोरिटी हैं, इनको सबसे पहले स्कॉलरशिप वाला पैसा दिया जाएगा। इसके साथ साथ गाइस आपको पता है कि माइनॉरिटी माइनॉरिटी पे जितने भी छात्र हैं मुस्लिम कास्ट के हैं, समुदाय के हैं, तो इनको भी गाइस पैसा दिया जाएगा। और इनको भी इस बार ऐसा कुछ नहीं होने वाला है गाइस। यहाँ पे देखिए गाइस सॉरी यहाँ पे तो गाइस यहाँ पे कुछ भेदभाव नहीं होने वाला, चाहे आप किसी भी कास्ट कास्ट से हैं आप, यहाँ पे कोई भी भेदभाव आपके साथ नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे गाइस आपको मैंने सब कुछ इन्फॉर्म कर दिया है। अब गाइस हम बात कर लेते हैं कि आज के डेट में बहुत से ऐसे स्टेटस हैं जिस पे गाइस जिसको वेरीफाई किया जाने वाला है। तो गाइस यहाँ पे चाहे आपका वेरीफाई शो कर रहा हो या फिर गाइस सॉरी यहाँ पर सॉरी गाइस क्या है, चाहे आपका लास्ट ईयर वेरीफाई शो कर रहा हो या फिर गाइस आपका क्या एनरोलमेंट का इशू हो या फिर गाइस आपका जो भी आपका होता है पेंडिंग का इशू हो, तो ऐसे में गाइस आपका जो स्टेटस है बहुत तेज़ी से अपडेट किया जा रहा है। क्योंकि गाइस सबको पता है कि छब्बीस जनवरी से पैसा आने वाला है और बीस जनवरी से पहले इस सभी कामों को करना सुनिश्चित करना है, ये गवर्नमेंट को करना है, डी डब्ल्यू वालों को करना है। तो ऐसे में गाइस आप सब अपने स्टेटस को लगातार चेक करते रहें, चाहे आपका पेंडिंग शो कर रहा है, चाहे एनरोलमेंट का शो कर रहा है या फिर कोई गाइस आपका अदर शो कर रहा है। तो गाइस आपको अपने स्टेटस को चेक करने के लिए गूगल पे सर्च कर लेना है बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम। जैसे ही आप boards exam dot com search कर लेते हो ना, यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार से बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम की ऑफिशियल साइट आएगी। यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे गाइस आप क्लिक करते हैं, यहाँ पे है ना U P scholarship status दो हज़ार बाईस तेईस यहाँ पे लिखा गया है। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे ना तो आपके सामने इस प्रकार से इंटर पेजेस आएंगे। यहाँ पे गाइस आते ही आप नीचे यहाँ पे आपको आ जाना है। नीचे आप जैसे ही यहाँ पे आते हो ना, यहाँ पे बहुत सी लिंक यहाँ पे अवेलेबल है, तो फटाफट से आप यहाँ विजिट करके अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो गाइस आप विजिट कर लेना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना। पोस्ट मैट्रिक वाले जितने भी छात्र हैं, प्री मैट्रिक वाले या पोस्ट मैट्रिक वाले, फ्रेश वाले फ्रेश पे, रिन्यूअल वाले रिन्यूअल पे अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं, बाय बाय।